दोस्तों सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकन को दबाएं और पाएं वीडियो सबसे पहले मैं भारत को भारती अता की माननिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूँ मेरी कोशिश यह है के हर व्यक्ति कोशिश करे अपने जीवन में ज्यादा से ज्यादा स्와धेश की मौने की design लेकी इसकी शुरूआद कहां से करें स्वरूआद करने का सबसे अच्छा तरीका है कि आप पेपसी कोला पीना बंद कर दीलिजैंगे और हाथ उठाकर संकल प्लीजिये कि आज के बाद हम लोग पैपसी, कोका कोला, थमसफ, लिमका, सिट्रा नहीं प्लीए मुझे बहुत खुशी है कि इस हॉल के कम से कम 75 टका लोगों ने 75 परसेंट लोगों ने हाथ उठाके कहा शायद 25 टका पीते ही नहीं होंगे इसलिए मुझे और भी खुशी है तो 25 टका लोगों ने पहले ही छोड़ दिया है और 75 टका लोगों ने हाथ उठाके घोशना की है मुझे बहुत खुशी है तो हम पैपसी नहीं पिएंगे, कोका कोला नहीं पिएंगे थमसपलिम का सिट्रा नहीं पिएंगे और हम बेचेंगे भी नहीं पैपसी कोला, काउका कोला, थमसपलिम का सिट्रा तो आप पूछेंगे क्या पिएंगे पीना है तो नारियल का पानी नीबू का शर्बत गन्ये का रस संत्रे का रस, मुसम्मी का रस या फिर पीना है तो हमारे देश में धेर तरह के कोकम बनते है आम का रख अभी मौझूद है इस देश में क्योंकि आम का सीजन चल रहा है पचास एक आम का पना बनता है आम के धेर तरह के प्रपरेशन हमारे घरगर में बनते है ये सब रख हम पीएंगे और अपने महमानों को भी पिलाएंगे हम पैपसी नहीं पीएंगे, कोकाथ हम सब लिमका नहीं पीएंगे अपनी किसी महमान को भी नहीं पीने के लिए देंगे और महमान को पीने के लिए नहीं देंगे और बड़े एक और मैं आपसे निवेदन करना चाहता हूँ कि आप जिन सामाजिक कारिकरमों में जाएं सोशल फंक्शन्स में जाएं अगर उन में पैफसी बठ रहा है, कोका कोला बठ रहा है तो आप उनका भी वहिशकार करिए और ऐसे सामाजिक कारिक्रमों में जाना बंद करिए अगर किसी की शादी में आप जाते हैं और वहां पेपसी और कोका कोला बट रहा है तो ऐसी शादीयों का वहिशकार करिए अगर आप ऐसे किसी कारिक्रम में जाते हैं जहां पेपसी कोला बट रहा है कोका कोला बट रहा है तो उनके कारेक्रम का पहिशकार करिए और उनको विनमरता से कहिए कि आप अगर हमको नीबू का शर्वत पिलाएंगे हमको बहुत कुशी होगी नारियल का पानी पिलाएंगे हमको बहुत कुशी होगी गन्य का रस पिलाएंगे यॉक्साइड जहरीली गैस है सोडियम ग्लूटामेट नाम का जहर है पुटेशियम सॉर्बेट नाम का जहर है लेड एसिटेट नाम का जहर है और ये सारे जहर कैंसर करते है इसमें एक ब्रॉमिनेटेड वेजिटेबल आयल है जो किड्नी फेल कर सकता है आपकी दोने जितना ज़्यादा सॉर्बरिंग पिएंगे पेपसी कोग, थमसफ लिमका, सिट्रा उतनी जल्बी किड्नी फेल हो जाएगी आपकी अमेरिका और यॉरप में आजकल बहुत ज़्यादा किड्नी फेल हो रहे हैं बच्चों के 15 साल की उमर में, 20 साल की उमर में बच्चों की किड्नी फेल हो जाती है और वहां जब किड्नी फेल हो जाती है तो कोई किसी को दान नहीं करता बाप बेटे को दान नहीं करता बेटा बाप को दान नहीं करता और अमेरिकन समाज कभी दान पे चलता भी नहीं है उनके लिए तो डॉलर भगवान है उनके समाज की वो विवस्था नहीं है जो हमारे समाज की है तो फिर क्या होता वहां के अक्वारों में बड़े-बड़े जाहराथ छपते कि हमको किड्नी चाहिए पाक लाग देंगे छे लाग देंगे इतना देंगे पिर जब वहां के जाहराथ छपते हैं तो बारत में कुछ ऐसे नाला एक डॉक्टर भी पैदा हो गए है जो यहां के लोगों का पेट काट कर किड़नी निकाल कर अमरीका भेजने का काम करें अभी मेरे उत्तर प्रदेश में तीन ऐसे नर्सिंग हूम पर ताला डलवाया गया है तीन ऐसे नर्सिंग हूम थे गाजियाबाद के पाफ प्लिली में जहां कर रोज मजदूरों को बहला कर फुसला कर लाया जाता था उनको एक हजार रुपिया दिया जाता था उनका पेट काटा जाता था किड्नी निकाली जाती थी और अमरीका एक्सपोर्ट की जाती थी तो अमरीका में किड्नीों की बहुत कमी है और किटनी वर्बाद बहुत हो रही है क्योंकि सॉफ डिंग बहुत पी रहे हैं और अब अमेरिका में भी बहुत तारे डॉक्टर हैं जो इस अंदोलन को चला रहे हैं कि पेफसी और कोका कॉला पीना बंद करो क्योंकि किटनी के लिए बहुत खतरनाक है तो इसलिए भी पेफसी मत पीजिए कोका कॉला मत पीजिए क्योंकि ये पीने लाइक नहीं और इसमें चूंकि सोडियम ब्लूटामेट नाम का जहर है पोटेशियम सॉर्बेट है लेड एसीटेट है ब्रॉमिनेटिड वेजिटेबल आयल है कारबंडाई ऑक्साइड है इसलिए ये लेहर पेफसी नहीं है जहर पेफसी है और मेरा एक निवेदन और है कि आप अपने अपने महले में ये देखिए कि कौन आदमी है जो पेफसी बेचता है जो भी आदमी आपके महले में पेफसी और कोका खुला बेचता है हम सब खरीदेंगे लेकिन पेपसी मत बेचो कोका कोला मत बेचो अगर वो राश्रवक्त होगा थोड़ी भी देशवक्ती होगी तो वो मानेगा आपकी बात और अगर उसमें देशवक्ती राश्रवक्ती नहीं है तो एक काम तो आप कर सकते हैं कि उसके घर के दरवाजे पर काले रंग से लिख दीजे कि ये अमरीकी एजेंट है तो समाज से उसका हुका पानी बंद हो जाएगा और आप जानते हैं हमारे समाज में सबसे वड़ी सजा होती है हुका पानी बंद कराना उस आदमी के घर से हमारा कोई विवहार नहीं चलेगा जो पैपसी कोला बेचता है जो कोका कोला बेचता है जो थमसपलिंका दिप्रा बेचता है और ये एक लहर पूरे देश में चलनी चाहिए और ये चलानी ही होगी देश के कई हिस्सों में ये लहर चल रही है मैं आपको खुशी की बात बता हूँ बंबई में हमारे जो कारी करता है न्यू बंबे में उन्होंने अभी एक दिन फैतला किया बेड़ हजार पेपसी कोला की बोतलों का पानी निकाल के गटर में फैंक दिया शायद आपने अकवारों में ख़बर भी पड़ी होगी उसके बाद नई बंबई में उन सारे साथियों ने जो आज़ादी बचावां अंदोलन के कारी करता है बंबई की एक एक दुकान पजाकर पिछले पंदरे दिन से एक ही अभ्यान चलाया है कि पैपसी बंद करो बेचना कोका कुला बंद करो और आज ये हालत है कि न्यू बंबे में पैपसी की गाड़ी घुस नहीं रही है कोका की गाड़ी घुस नहीं रही है वो गाड़ियां घूमती है घूमकर वापस लोट आती है कोई उनका माल लेने को तैयार नहीं है ये माहौल अगर पूरे देश में बने तो अमरी काको सबसे अच्छा सबक सिखाने का ये सबसे अच्छा रास्ता है और इसलिए भी पेपसी कोका कुला थंसफ लिमका से ट्रामत पीजिए ये सत्तर पैसे में बनता है और दस रुपए का बिक्ता है हजारों प्रतिशत का मुनाफा असबाई और इसलिए भी मत पीजिए कि आप कैलकुलेट करिए इसका हिसाब दस रुपए का तीन सो मिली लीटर पेपसी कोला है अगर तो एक हजार मिली लीटर बैठेगा कुछ तेतीस रुपए का टो ठेटीस रुपए का एक लीटर पेपसी कोला आप पी थे यहारी अच्छा गाय का दूब पी जीए गाय का दूब दस रुपए लीटर पेपसी कोला थरी सुस्वाशिए पेट्रोल बिखता है 26 27 रुपए लीटर पेप्सी कोला थेती open लेट